Hello friends, welcome to Exam Trainer YouTube channel. Exam trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम देखेंगे भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़ और ये आपका आठवां लेक्चर होगा। तो आप जो है फर्स्ट लेक्चर से स्टार्ट कीजिए, first, second, third, fourth, six, seven, उसके बाद एट पे आइए। और ये आपका रेलवे एग्जाम जो आपके एनटीपीसी और ग्रुप डी के एग्जाम होने हैं उसमें बहुत ही हेल्प करेगा, तो आप ज़रूर इसे देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ आप हमारे इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन आएगा उससे भी प्रेस कर ले, ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी करें और अपने दोस्तों के पास इस एक बार जो है ज़रूर शेयर करें। यदि कोई आपके पास कोई ग्रुप हो, व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक, टेलीग्राम, जहाँ भी हो, आप ज़रूर एक बार शेयर कर दें और कमेंट करके अपनी सुझाव हमें दे सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। पहला क्वेश्चन है आपके सामने कि भारत की राजधानी को किस शहर से दिल्ली ले जाया गया था। पहला ऑप्शन है बम्बई, मद्रास, कलकत्ता, मैसूर। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number C है, कलकत्ता से जो है भारत की राजधानी को दिल्ली लेकर जाया गया। अब इसके डिटेल्स की बात करते हैं तो दिसंबर 1911 में ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम और महारानी मैरी के भारत आगमन पर उनके स्वागत के लिए दिल्ली में एक दरबार का आयोजन किया गया और दिल्ली दरबार में ही 12 दिसंबर 1911 को सम्राट ने बंगाल विभाजन को रद्द घोषित किया और साथ ही कलकत्ता की जगह दिल्ली को भारत की नई राजधानी बनाए जाने की घोषणा की गई और घोषणा के अनुरूप बंगाल को एक नए प्रांत के रूप में पुनर्गठित किया गया और उड़ीसा तथा बिहार को इससे अलग कर दिया गया। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? पहला ऑप्शन है एलन ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा, उमेश चंद्र चटर्जी बनर्जी के द्वारा, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा और जॉर्ज यूल के द्वारा। तो 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना एलन ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा जो है की गई थी, यानी ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में, यानी ए ऑप्शन सही है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम यानी ए ओ ह्यूम भारतीय सिविल सेवा के सेवानिवृत्त ब्रिटिश अधिकारी थे और ये शिमला में बस गए थे और अठारह सौ चौरासी ईस्वी में इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना की, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अग्रदूत था। और कलकत्ता, बम्बई तथा मद्रास का दौरा करने के उपरांत इन्होंने यह घोषणा की कि दिसंबर अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय संघ का एक सम्मेलन पुणे में आयोजित किया जाएगा, लेकिन पुणे में हैजा फैल जाने के कारण सम्मेलन का स्थल बदलकर तेजपाल संस्कृत विद्यालय बम्बई कर दिया गया और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन जो है 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को हुआ।
तो इस तरीके से ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? पहला ऑप्शन है Womesh Chandra Banerjee, Bal Gangadhar Tilak, Allan Octavian Hume और दादा भाई नौरोजी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, यानी ऑप्शन नंबर ए सही है। अब इनकी डिटेल्स की बात करते हैं तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी यानी डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी तथा इसके प्रथम महासचिव ए ओ ह्यूम थे और कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में देश भर से आए बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। यानी कि भारतीय राष्ट्रीय स्थापना जो है महासचिव ए ओ ह्यूम ने की थी और जो अध्यक्ष थे अधिवेशन की अध्यक्षता पहले जो है व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा कांग्रेस के किस सत्र में पहली बार वंदे मातरम गाया गया था? पहला ऑप्शन है अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ एक, उन्नीस सौ तेईस और 1903। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, अठारह सौ छियानवे ईस्वी में जो है रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा कांग्रेस के अठारह सौ छियानवे सत्र में पहली बार वंदे मातरम गाया गया। पहला ऑप्शन ए सही है, अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो वंदे मातरम भारत का राष्ट्रीय गीत है और जिसकी रचना बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा की गई थी और उन्होंने 7 नवंबर 1876 में बंगाल के कातला पाडा नामक गांव में इस गीत की रचना की थी और राष्ट्रीय कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने इस गीत को स्वरबद्ध किया और पहली बार अठारह सौ छियानवे ईस्वी में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में यह गीत गाया गया। और वंदे मातरम का स्थान जो है राष्ट्रीय गान जनगण मनगढ़ के बराबर है और यह गीत स्वतंत्रता की लड़ाई के लिए प्रेरणा का स्रोत था। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का ये था डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सबसे लंबे समय तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मुस्लिम अध्यक्ष कौन रहे थे? इंडियन नेशनल कांग्रेस के मुस्लिम अध्यक्ष कौन रहे थे सबसे ज़्यादा समय तक? बदरुद्दीन तैयब जी, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, मौलाना मोहम्मद अली और मुख्तार अहमद अंसारी। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जो है सबसे ज़्यादा दिन तक मुस्लिम कांग्रेस के अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो मौलाना मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद वर्ष 1940 से 46 तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे और सर्वाधिक लंबे समय तक कांग्रेस अध्यक्ष रहने का कीर्तिमान मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के नाम है और वे वर्ष 1923 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष भी बने थे। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता संग्राम में मदद करने के लिए लोकमान्य तिलक द्वारा कौन सा अखबार शुरू किया गया था? पहला ऑप्शन है केसरी, अमृत बाजार पत्रिका, गद्दर और हरिजन। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, केसरी पर अखबार शुरू किया गया था बाल गंगाधर तिलक, ये जो है लोकमान्य तिलक के द्वारा स्वतंत्रता संग्राम में मदद करने के लिए। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो अट्ठारह सौ इक्यासी ईस्वी में केसरी और मराठा नामक दो महत्वपूर्ण समाचार पत्र प्रारंभ किए गए थे और मराठी भाषा में प्रकाशित केसरी को तिलक ने होम रूल आंदोलन का मुख्य पत्र बनाया था और मराठा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित होता था और प्रारंभ में केसरी के संपादक केलकर और मराठा के संपादक आगरकर थे। बाद में इन दोनों पत्रों का संपादन तिलक द्वारा किया गया, जबकि अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना शिशिर कुमार घोष ने अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में कलकत्ता में की और कनाडा में लाला ला, लाला हरदालाल, सोहन सिंह भाकना और करतार सिंह सराभा आदि ने मिलकर गद्दर आंदोलन की स्थापना की थी और इस पार्टी का मुख्य पत्र जो है गद्दर एक साप्ताहिक पत्र था और गांधी जी ने साप्ताहिक समाचार पत्रों के रूप में हरिजन अंग्रेजी में, हरिजन बंधु गुजराती में तथा हरिजन सेवक और हिंदी में जो है प्रारंभ किए थे। अंग्रेजी में हरिजन, हरिजन बंधु गुजराती में तथा हरिजन सेवक जो है हिंदी में प्रारंभ किए थे। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, देशबंधु नवयुवक संघ का गठन किसने किया था? देशबंधु नवयुवक संघ का गठन किसने किया था? पहला ऑप्शन है लक्ष्मी सहगल, एजी रंगा, कन्ने गंती हनुमंतु और तिरुपुर कुमारन। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, तिरुपुर कुमारन जो है देशबंधु नवयुवक संघ का गठन किए थे। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो कुमारन को तिरुपुर कुमारन के नाम से भी जाना जाता था और यह एक भारतीय क्रांतिकारी थे जिन्हें भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया था और इनका जन्म जो है 4 अक्टूबर 1904 को ब्रिटिश भारत तमिलनाडु के वर्तमान ईरोड जिले में मद्रास प्रेसिडेंसी में चेन्नामलाई में हुआ था और इन्होंने देशबंधु नवयुवक संघ की स्थापना की थी। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, स्वदेशी राज लीग आंदोलन का संस्थापक कौन था? स्वदेशी राज लीग आंदोलन का संस्थापक कौन था? पहला ऑप्शन है सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट और यूसुफ बप्तिस्ता, मोहम्मद अली जिन्ना। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, स्वदेशी राज लीग आंदोलन का संस्थापक जो है एनी बेसेंट थी। अब इनकी डिटेल्स की बात करते हैं तो स्वदेशी राज लीग आंदोलन अथवा होम रूल लीग आंदोलन की एनी बेसेंट तथा बाल गंगाधर तिलक ने शुरू किया था और बाल गंगाधर तिलक द्वारा अप्रैल 1916 को बेलगांव में, जबकि एनी बेसेंट द्वारा सितंबर 1916 में होम रूल लीग आंदोलन शुरू किया गया था। और तिलक का कार्य क्षेत्र कर्नाटक, महाराष्ट्र यानी कि बम्बई को छोड़कर सिर्फ मध्य प्रांत तथा बराबर बरार था, तो शेष भारतीय एनी बेसेंट के कार्य क्षेत्र में था। इस आंदोलन की योजना मूलतः एनी बेसेंट ने आयरलैंड के उदाहरण के आधार पर बनाई थी, जिसका उद्देश्य स्वराज प्राप्ति के लिए सरकार पर दबाव डालना था। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किंग जॉर्ज पंचम तथा क्वीन मैरी की यात्रा की याद में सन 1911 में भारत का कौन सा लोकप्रिय पर्यटन स्थल बनाया गया था? पहला ऑप्शन है India Gate, Gateway of India, Prince of Wales Museum और विक्टोरिया टर्मिनस। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B, Gateway of India जो है किंग जॉर्ज पंचम तथा क्वीन मैरी की यात्रा की याद में सन 1911 में भारत का लोकप्रिय पर्यटन स्थल बनाया गया था गेटवे ऑफ इंडिया, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number B सही है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं। गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई का एक प्रमुख दर्शनीय स्थल है और यह भारत के मुंबई शहर में अपोलो बंदर में अरब सागर बंदरगाह पर कोलाबा में स्थित है। और राजा जॉर्ज पंचम और महारानी मैरी वर्ष 1911 में भारत आए थे और उन्हीं की याद में गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था और इसका वास्तुकार जॉर्ज विटेट था और इसका शिलान्यास जो है मुंबई के राज्यपाल ने 31 मार्च 1913 को किया था। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस समकालीन चित्रकार ने महात्मा गांधी पर चित्रों की एक श्रृंखला बनाई थी? पहला ऑप्शन है अमृता शेरगिल, राम किंकर, एम एफ हुसैन और अतुल डोलिया। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, अतुल डोलिया जो है चित्रकार थे जिन्होंने महात्मा गांधी पर चित्रों की एक श्रृंखला बना दी थी। अब इनके डिटेल्स की बात करते हैं तो प्रख्यात चित्रकार अतुल डोडिया यानी कि डोलिया ने महात्मा गांधी पर चित्रों की एक क्या बनाई, श्रृंखला बना दी थी। चित्रों, कई सारे चित्र बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, महात्मा गांधी कौन से व्यक्ति को अपना राजनीतिक गुरु या उपदेशक मानते थे? महात्मा गांधी जो है किस देश, किस व्यक्ति को अपना राजनीतिक गुरु या उपदेशक मानते थे? गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, रविंद्रनाथ टैगोर और मोतीलाल नेहरू। इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, गोपाल कृष्ण गोखले को जो है महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु और उपदेशक भी मानते थे। अब इनके रिडल्स की बात करते हैं तो गोखले अपने राजनीतिक दर्शन में सच्चे उदारवादी थे और वह समभाव और मृदु न्यायप्रियता में विश्वास करते थे। उन्हें पूर्ण विश्वास था कि देश का पुनरुद्धार राजनैतिक उत्तेजना के बवंडरों में नहीं हो सकता और वह साध्य और साधना दोनों की पवित्रता में विश्वास करते थे और गोखल, गोखले के इन्हीं विचारों से प्रभावित होकर गांधी जी ने उन्हें अपना राजनीतिक गुरु बना लिया था। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने की प्रसिद्ध पुस्तक हिंद स्वराज 1909 में महात्मा गांधी ने स्पष्ट किया कि भारत में ब्रिटिश शासन स्थापित किया गया था। पहला ऑप्शन है भारतीयों के सहयोग से, बल प्रयोग द्वारा, भारतीयों के सहयोग के बिना अन्य विदेशी ताकतों द्वारा। तो ये हुआ सिर्फ भारतीयों के सहयोग से, जो हिंद स्वराज 1909 में जो पुस्तक आई थी उनकी, महात्मा गांधी ने इसे स्पष्ट किया था कि भारत में ब्रिटिश शासन स्थापित किया गया था। तो पहला ऑप्शन है भारतीयों के सहयोग से, यानी ऑप्शन नंबर ए सही है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो हिंद स्वराज गांधी जी द्वारा रचित एक पुस्तक का नाम है और मूल रचना वर्ष 1909 में गुजराती में थी, जिसे गांधी जी ने अपनी इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका की यात्रा के समय पानी के जहाज़ में लिखी और यह इंडियन ओपिनियन में सर्वप्रथम प्रकाशित हुई। और इसमें महात्मा गांधी ने स्पष्ट किया है कि भारतीयों के सहयोग से ही भारत में ब्रिटिश शासन स्थापित किया गया था, यानी भारतीयों के सहयोग से ही भारत में जो है ब्रिटिश शासन स्थापित किया गया था, अन्यथा ब्रिटिश शासन नहीं हो पाती। ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास इसे। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास इसे शेयर भी करें और जो भी आपके पास कोई ग्रुप हो उस ग्रुप में भी शेयर करें। तो please exam trainer YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर ले ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और एक चीज़ और है कि आप यदि हमें कोई हेल्प करना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से अपनी सुझाव या कोई भी इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। तो प्लीज़ आप इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करें, हेल्प करें और इसे जो है सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और अपने दोस्तों के पास इसे ज़रूर शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, ऑल the best.